दोस्तों, ये वीडियो काफ़ी दिनों बाद आई है इस चैनल पर, ये बात तो ठीक है, लेकिन ये वीडियो उतनी ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए, एक आई ओपनर की तरह काम करेगी, ये बात आप मान के चलिए। आज के समय पर अगर आप इंटरनेट पर देखेंगे म्यूचुअल फंड के बारे में तो खैर बहुत सारी बातें होती हैं, और मुझे भी पर्टिकुलरली म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना भी सही लगता है, और मुझे ऐसा लगता है कि लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा डेफिनेटली कमाया जा सकता है म्यूचुअल फंड से, इसमें कोई भी डाउट नहीं। हालांकि रिस्क अपने अपना अपनी अपनी तरह एक्चुअली इन्वॉल्व है, इसमें भी कोई डाउट नहीं, आपसे ये कोई नहीं कह सकता कि कम्प्लीटली रिस्क फ्री है, जीरो रिस्क है, लेकिन हाँ लॉन्ग टर्म में रिस्क कम और रिवॉर्ड के ज़्यादा ही चांसेस रहते हैं, ये बात भी सच है। लेकिन इंटरनेट पर अगर आप देखेंगे ज़्यादातर आपको वीडियोस देखने को मिलेंगी कि आप सौ रुपये पर मंथ लगाइए करोड़ों बन जाएंगे, पाँच सौ रुपये पर मंथ लगाओ करोड़ों बन जाएंगे, पाँच हज़ार इवन पाँच हज़ार दस हज़ार भी अगर लगाओ पर मंथ तो आप करोड़पति बन जाओगे। ये वीडियो जो है इस तरीके की आपने श्योरली बहुत देखी होंगी, नो डाउट। और एक दो वीडियो मैंने भी करी है जिसमें मैंने आपको बताया कि आप पाँच हज़ार रुपये भी लगाकर अच्छा खासा पैसा बना सकते हो, ये बात सच है, मैंने भी वीडियो करी है, उसमें मैंने आपको चीज़ें समझाई भी हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्या है कि हम बात ये करने की कोशिश करेंगे कि क्या ये कैलकुलेशन जो आ, मैंने भी आपको दिखाई है, बाकी लोगों ने भी आपको दिखाई होंगी, और, और कुछ लोग तो इतने मान होते हैं कि सौ रुपये से भी आपको करोड़पति बना रहे हैं, खैर उनकी बात हम नहीं कर रहे हैं। तो मैं आज की इस वीडियो में बेसिकली यही आपके सामने चीज़ें रखूंगा कि क्या इतना पैसा लगाकर, इवन दो हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार लगाकर भी लॉन्ग टर्म में करोड़ों रुपए, मतलब एक करोड़ भी अगर मैं केस लेकर चलूं, करोड़ों का मतलब ये नहीं पाँच दस करोड़ की बात नहीं कर रहा हूं फिलहाल, एक करोड़ भी अगर मैं लेकर चलूं तो क्या लॉन्ग टर्म में एक करोड़ रुपया भी बनाया जा सकता है? इसके पीछे क्या लॉजिक है, क्या सच्चाई है, ये बात सच भी है या नहीं, या फिर आपको सिर्फ अंधेरे में ही रखा जाने की कोशिश करी जा रही है। कंप्लीटली आज की वीडियो देखने के बाद आपके सभी डाउट जो है mutual funds को लेकर तो एटलीस्ट आज क्लियर हो जाने वाले हैं। ठीक है, आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट डिस्कस करेंगे। आप अगर इस वीडियो को देखते हैं सब कुछ समझ में आएगा। कोई सवाल फिर भी अगर आपके रह जाए तो मुझे कमेंट के थ्रू पूछ सकते हैं, मेरा इंस्टाग्राम हैंडल की लिंक भी मैं दे देता हूँ, वहाँ से आप जाकर पूछ सकते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं, मैं आपको डायरेक्टली अपनी स्क्रीन पर लेकर जाऊंगा, वहीं से मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगा। ठीक है, तो देखो आपके सामने आ चुका है मेरे आ, पेज आ चुका है आपके सामने एक कैलकुलेटर। एक्चुअली स्क्रीन पर एक कैलकुलेटर आपको दिखाई दे रहा होगा और इस कैलकुलेटर में आपको दिखाई दे रहा है SIP कैलकुलेटर, क्योंकि अभी हम लमसम की बात नहीं कर रहे हैं, हम SIP की ही बात कर रहे हैं। क्योंकि बात ये नहीं कहा जाता कि पाँच हज़ार लगा के छोड़ दो करोड़ों बनेंगे, नहीं, ये कहा जाता है पाँच हज़ार रुपये पर मंथ लगाते रहो करोड़ों बन जाएंगे, यही तो कहा जाता है। कोई तो पाँच सौ, कोई हज़ार, कोई दो हज़ार, कितने भी कह रहा है। तो यही हम देखने वाले हैं। तो मैं ना शुरुआत करता हूँ दो हज़ार से।
ठीक है, दो हज़ार से कि दो हज़ार रुपये लगाकर क्या करोड़ों बनाए जा सकते हैं। तो चलो दो हज़ार रुपये मैंने ऐड कर दिए। अब बात आती है रिटर्न। जब आप ना एक दो साल की बात कर रहे हो तो देखो कभी-कभी नेगेटिव रिटर्न भी आ जाते हैं एक आध साल में, लेकिन एक साल में बढ़िया निकल जाए तो तीस चालीस परसेंट भी रिटर्न तक आए हैं। लेकिन जब हम बात करें ना दस साल या उससे ज़्यादा की, तो एक ना एक मतलब हाइपोथेटिकल रिटर्न नहीं ले सकते, मैक्स टू मैक्स पंद्रह परसेंट ही रिटर्न हम लेकर चल सकते हैं। एक अच्छा म्यूचुअल फंड आपको पंद्रह बीस परसेंट के बीच में रिटर्न दे देगा लंबे समय में। तो मैं आपको पंद्रह परसेंट लेकर चलता हूँ और कैलकुलेट करता हूँ, टाइम पीरियड दस साल रखता हूँ फिलहाल, तो दस साल रख दिया आपके सामने टाइम पीरियड, ठीक है। अब बात यह आ जाती है कि दो हज़ार रुपये महीने लगाकर, ये तो मैंने बीस हज़ार लेकर रखे हैं, दो हज़ार लगाकर पंद्रह परसेंट के रिटर्न पर दस साल तक लगाए कितना पैसा बना? सिर्फ बना है दोस्तों एक्सपेक्टेड अमाउंट जो है पाँच लाख छः हज़ार। <laughs> पाँच लाख छः हज़ार करोड़ों से तो बहुत दूर है। खैर छोड़ो, आगे बढ़ते हैं। अब बात लॉन्ग टर्म की थी ना, तो मैं दस की जगह सीधा डबल कर देता हूँ, सीधा बीस कर देता हूँ, ठीक है। चलो बीस, बीस साल में भी देख लेते हैं, पैसा बना तीस लाख, बीस साल में तो नहीं बनना, दो हज़ार से और बढ़ा देते हैं, आ, कर देते हैं तीस साल, ठीक है, तीस साल कर दिया। तीस साल में पैसा बना एक करोड़ चालीस लाख, करोड़ों तो बन गए, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन अब आप ये सोचो तीस साल हो गए, अगर आप तीस ही साल के हैं, आप तीस ही साल के हैं, तो तीस साल बाद, समझ पा रहे, तीस साल बाद आपको मिला एक करोड़ चालीस लाख। तीस साल बाद एक तो आपके हाथ पर काम करने बंद कर चुके होंगे ज़्यादातर। देखो मैं ऐसा कह नहीं रहा हूँ कि ऐसा हो जाए, लेकिन चांसेस होते हैं साठ या उससे ऊपर थोड़ी दिक्कतें, हेल्थ इशू इतने ज़्यादा हो जाते हैं, मतलब प्रॉपर बुढ़ापा आ जाता है, तो फिर पैसा तो वैसे ही किसी अपने काम का तो नहीं, बच्चों के काम का रह गया। लेकिन अब बच्चों के भी काम का है या नहीं वो कैसे मालूम पड़ेगा, क्योंकि आज एक करोड़ चालीस लाख रुपए बहुत है, लेकिन तीस साल बाद ही एक करोड़ चालीस लाख रुपए बहुत होगा या नहीं होगा ये पता चलेगा इन्फ्लेशन से। अब मैं यहाँ पर इन्फ्लेशन और एडजस्ट कर रहा हूँ। अब आप देखो यहाँ पर ये एक करोड़ चालीस लाख की जो वैल्यू है ना, वो पता है उस समय तीस साल बाद कितनी होगी, जितनी आज सैंतीस लाख की वैल्यू है, जितनी आज सैंतीस लाख की वैल्यू है उतनी वैल्यू होगी तीस साल बाद एक करोड़ से ऊपर, एक करोड़ चालीस लाख की। तो ये मानो अगर मैं इस इन्फ्लेशन एडजस्टेड अमाउंट को लेकर चलूं तो आप तीस साल में भी करोड़पति नहीं बन रहे दो हजार रुपये महीने से। तो ये बात तो तय हो गई, दो हजार रुपये पर महीने से आप तीस साल बाद भी करोड़पति नहीं बन रहे, क्योंकि आपके पैसे की वैल्यू होगी सिर्फ और सिर्फ सैंतीस लाख, आधा भी नहीं है, पचास लाख भी नहीं है, ठीक है। अब चलो दो हजार से तो नहीं हुई जुगाड़। अब अगर मैं पाँच हज़ार लेकर चलूँ, पाँच हज़ार तो एक ठीक ठाक अमाउंट है ना, ठीक ठाक तो कहा ही जा सकता है। अब मैं ना पाँच हज़ार ले से लेकर चलता हूँ, दस साल का हिसाब किताब लगाता हूँ, पाँच हज़ार से पर मंथ लगाते हैं, पाँच लाख, पाँच हज़ार दस मतलब लगाते हैं हम, आ, दस साल तक हर महीने तो पैसा बनता है लगभग चौदह लाख। दस साल में तो यहाँ भी नहीं जुगाड़ हो रही, बीस साल में कर लेते हैं, शायद हो जाए। बीस साल में पचहत्तर लाख बने, एक करोड़ तो यहाँ भी नहीं हुआ। अब ना थोड़ा सा टाइम तीस तक तो नहीं जा रहा मैं, क्योंकि तीस साल का तो यार क्या ही बचेगा। तीस साल का मैं पच्चीस साल से ऊपर का ले नहीं रहा। अब आप यहाँ पर इस कैलकुलेटर है, समझ पा रही हो, तो कैलकुलेटर है, आप यहाँ पर सौ साल डाल दो, दो सौ साल डाल दो, लेकिन क्या ये रियल है, ये पॉसिबल है? क्या हम सौ साल बाद जिंदा बचेंगे? कैलकुलेटर में तो आप कितना भी डाल लो, अब वो तो बढ़ा कर दिखा देगा आपको। देखो मैं आपको यहाँ पर सौ साल डाल के दिखाता हूँ, देखो एक एग्जाम्पल है हँसी मजाक के लिए, सौ साल दिखा दिया मैंने, पैसा कितना बन गया पता है? आ, एक सौ एक लाख बीस हजार, एक लाख करोड़, सोचो एक लाख करोड़ कितने बाद? सौ साल बाद। लेकिन दिक्कत तो ये है कि क्या हम जिंदा रहेंगे सौ साल बाद? क्या हम सौ साल बाद जिंदा रहेंगे? तो ये तो फालतू की बात है ना, सौ साल लेना तो है ही फालतू की बात। वैसे तो बीस साल से ऊपर का नहीं सोचना चाहिए, लेकिन फिर भी मैं पच्चीस साल सोच ले रहा हूँ, फिर भी मैं पच्चीस साल सोच ले रहा हूँ और कैलकुलेट कर ली, रिटर्न बन गए एक करोड़ साठ लाख, एक करोड़ साठ लाख बन गए। इन्फ्लेशन यहाँ एडजस्ट नहीं है, इन्फ्लेशन एडजस्ट कर दिया तो कितना आ गया? छप्पन लाख। तो सिर्फ और सिर्फ आप ये मान के चलिए कि पाँच हजार पर मंथ से पच्चीस साल बाद सिर्फ आपके पास छप्पन लाख रुपए होंगे होंगे गिनने में तो आपके पास एक करोड़ साठ लाख होंगे, लेकिन उनकी वैल्यू जो होगी वो ना आज के छप्पन लाख के बराबर ही होगी, साढ़े छप्पन लाख के बराबर। तो करोड़पति तो पाँच हजार से भी नहीं बनने पच्चीस सालों में, और पाँच हजार रुपये भी ठीक मान रहे हो आप, और साल भी आप बहुत दे रहे हो, पच्चीस साल दे रहे हो। पच्चीस साल कोई आ, कम समय होता है क्या? कौन जिंदा रहेगा पच्चीस साल तक, कौन नहीं रहेगा? क्या इसका, चलो मैं तो मान रहा हूँ ना, फिर भी आ, वो तो चलो अलग बात है, लेकिन पच्चीस साल का समय अच्छा खासा है ना। अगर आप अपने ट्वेंटी फाइव में ही है, पच्चीस साल या तीस साल के बीच में, तब भी तो आपकी उम्र जिंदगी लगभग लगभग निकल ही जाएगी। तो चलो फिर भी मैं टाइम पीरियड पच्चीस साल ले रहा हूँ, लेकिन पाँच हज़ार से करोड़ों तो नहीं बनना, ये बात तो तय हो गई। अब बात यह आ जाती है, मैं सब कुछ एडजस्ट करता हूँ, पच्चीस साल भी लेता हूँ, इन्फ्लेशन भी एडजस्ट करता हूँ, तो आखिरकार कितना रुपया चाहिए मुझे पर मंथ इन्वेस्ट करने के लिए जिससे एक करोड़ बन जाए, एटलीस्ट एक करोड़ जितनी वैल्यू, जितनी आज की एक करोड़ की वैल्यू है उतना उस समय पैसा मिल जाए। तो मैं दस हज़ार तो लगाकर देख लेता हूँ, क्या दस हज़ार से कैलकुलेट करने पर पहुँच रही, वहाँ तक पहुँच रहा है। तो हाँ, अगर आप अब पहली फिगर पहुंची एक करोड़ पर इन्फ्लेशन एडजस्ट करने के बाद, ये आपको ध्यान रखना है, इन्फ्लेशन एडजस्ट करने के बाद पहली फिगर पहुंची है जहां हमने दस हजार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट किया है, पंद्रह परसेंट का रिटर्न उम्मीद किया है जो कि मिल जाता है जनरली, और पच्चीस साल का टाइम पीरियड, ये टाइम पीरियड बहुत है। बहुत सारे लोग बोल रहे होंगे मैं इसे पैंतीस कर दूंगा, पैंतीस सोचना कहना अलग बात होती, करना बहुत बड़ी बात है। पच्चीस साल का टाइम पीरियड बहुत होता है। इन्फ्लेशन भी एडजस्ट कर दिया, अब अमाउंट निकल कर आ रहा है एक, एक करोड़ दस लाख के आसपास लगभग, अगर हम देखें एक करोड़ बारह तेरह लाख के आसपास आ रहा है। अगर इसे इन्फ्लेशन एडजस्ट ना किया जाए तो ये अमाउंट निकल कर आता है तीन करोड़ तीन लाख, लेकिन मैं इन्फ्लेशन एडजस्ट करके ही चलूंगा तो निकल कर आ रहा है दोस्तों लगभग एक करोड़ से ज़्यादा। तो ये बात तो सच है कि हाँ, अगर हम दस हज़ार रुपये महीने पर मंथ शिद्दत के साथ इन्वेस्ट करते रहें तो डेफिनेटली निकल कर आ जाएगा अमाउंट लगभग लगभग एक करोड़ से ज़्यादा। अब आप ये सोचें, अगर मान लें टाइम पीरियड कम करें, क्योंकि 25 साल में बहुत लंबा टाइम पीरियड हो गया ना। अब मैं अगर 20 साल का टाइम पीरियड रखूं तो 20 साल के टाइम पीरियड में बन रहा है लगभग सड़सठ लाख, और 20 साल में अगर एक करोड़ कमाना है तो मुझे कितना पैसा लगाना पड़ेगा लगभग, तो पंद्रह हज़ार लगा के देख लेता हूँ सेम कैलकुलेशन के साथ। तो अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ इन्वेस्ट करते हैं तो 20 साल में आप मोटा मोटा एक करोड़ के आसपास का फिगर अचीव कर सकते हैं। ये तो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और अगर आप इसे कम करेंगे देखो कंपाउंडिंग का इंपैक्ट भी लॉन्ग टर्म में पड़ता है। लॉन्ग टर्म के लिए समय किसके पास है, तो 20 साल तो ठीक है, चलो 20 साल का मान लेते हैं। तो लगभग आप ये मान के चलिए 20 साल में अगर एक करोड़ का फिगर टच करना है इन्फ्लेशन एडजस्ट करने के बाद, तो लगभग आपको पंद्रह हज़ार रुपये का इन्वेस्ट तो करना पड़ेगा। तो ये बात तो पूरी तरीके से सच हो गई कि पाँच हज़ार रुपये, दो हज़ार रुपये, तीन हज़ार रुपये, इवन पाँच सौ रुपये भी बहुत लोग बोलते हैं, उतने से तो करोड़ों बनने से रहे। अब आप इस कैलकुलेशन को अच्छे से समझो, आप अपने हिसाब से डिसीजन लो क्या करना है क्या नहीं करना है, बहकावे में नहीं रहना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो लेट आते हैं इस चैनल पर, लेकिन आती आपके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल है, इसलिए वीडियो को लाइक करके चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर दो। Thank you.